नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का। दोस्तों, वैसे ये बीमारी बारिश के टाइम में ज़्यादातर देखने को मिलती है कि घोड़ा घोड़ी के जो सूम होते हैं, खुर होते हैं, उनसे लंगड़ाना, यानी कि उनमें घाव पड़ जाता है। बारिश के टाइम में क्या होता है कि पशु को अपन चरने के लिए खोलते हैं और सूम गीला हो जाता है तो कोई गिट्टी लग जाती है, कंकर उंकर लग जाता है और पशु चलता है तो उसमें घाव हो जाता है। लेकिन अगर आजकल भी मौसम में आप पशु को चरने के लिए खोलते हैं और गिट्टी लग गई और आप ध्यान नहीं दिए तो इस प्रकार से यानी कि घाव बन जाता है। तो दोस्तों, अगर आपके पशु के खुर बढ़ रहे हैं, यानी कि सूम बढ़ रहे हैं, तो आप ज़रूर सुमर को बुलाएं और उसका सूम साफ करवाएं और खुर यानी कि बराबर जो कटिंग होती है वो करवाएं, अन्यथा कोई गिट्टी उट्टी लग जाएगी तो इस प्रकार से यानी कि घाव बन जाएगा। और घाव बन जाएगा तो यानी कि एक दो दिन में नहीं, काफ़ी टाइम लगता है। फिर घोड़ा घोड़ी के अगर पैर में अगर ये घाव हो गया तो काफ़ी टाइम लगेगा। तो दोस्तों ये ज़रूर ध्यान रखें, घोड़ा घोड़ी के अगर सूम बढ़ रहे हैं तो सूम बढ़ रहे हैं तो उस सुमर को बुला के और साफ़ करवाएं और उनकी कटिंग करवाएं। कटिंग करवाने के बाद में तीन दिन तक जो केरोसिन तेल होता है, मिट्टी तेल बोलते हैं जिसको, केरोसिन मिट्टी तेल, सूम बनवाने के बाद में वो चारों पैरों पे डालें, यानी कि उल्टा करके खुर को, और वो चारों सूम पे मिट्टी तेल डालें ताकि वो पक जाए, यानी कि घाव कम होने के चांसेस रहते हैं। कोई गिट्टी भी लग जाए तो बारीक सी, तो उससे घोड़े के असर नहीं पड़ता है, यानी कि सूम पक जाते हैं उससे। तो दोस्तों ये विशेष तौर से ध्यान रखें कि टाइम टू टाइम आप घोड़ा घोड़ी के सूम बनवाएं, अन्यथा इस प्रकार से यानी कि घाव बन गया तो फिर लंबा प्रोसेसिंग टेस्टिंग।